हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। Sanskrit की आज की क्लास में हम श्लोक और नीतिपरक वाक्यों का हिंदी में अर्थ देखेंगे। डी एल एड के एग्जाम में आपका दो से तीन नंबर का क्वेश्चन इस वाले टॉपिक से पूछा जाता है। मैंने आपको लास्ट टाइम के लिए इसलिए छोड़ा था कि आप फटाफट से श्लोकों के अर्थ देखिए, याद नहीं करना है इनको, ठीक है, बस समझना है और एग्जाम में आता है वहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। यहाँ से आपके जो दो क्वेश्चन तो आने ही आने और नंबर बनेंगे आपके तीन, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपका जो एक श्लोक है वो अति लघु, वो सॉरी लघुत्तरीय में आता है, तो वहाँ से दो नंबर हो जाएगा आपका। और जो सूक्ति है यानी कि नीतिपरक जो वाक्य है वो आपका एक नंबर में पूछा जाता है अति लघु में, तो ऐसे आपके तीन नंबर बन जाते हैं, ठीक है। तो आज के जो वीडियो है इसमें मैंने आपके सारे प्रीवियस ईयर के जितने भी श्लोक थे वो सब लिए हुए हैं, सूक्ति भी ली है और कुछ नई ऐड कर दी है जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो फर्स्ट देखते हैं क्या है। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देवः। तो इसमें क्या करना है आपको, जो भी आते हैं श्लोक वो इजी ही पूछता है लगभग, जिनके आप मीनिंग निकाल सकें। तो इनके ना जो भी शब्द दिए हैं इनसे आपको अर्थ निकालना है, ठीक है। और एक चीज़ याद रखनी, जो चा जो है ना, चा किसको बताता है, चा का मतलब होता है और। तो जहाँ भी आपको चा लिखा मिल जाए इसका मतलब वहाँ पर आपको बीच में और शब्द लगाना है, ठीक है। तो इसका अर्थ देखते हैं। त्वमेव माता, तुम ही मेरी क्या हो, माता हो। चा मीन्स और, तो पिता त्वमेव, तुम मेरे पिता हो, ठीक है, तुम ही पिता हो। त्वमेव बंधु, तुम मेरे बंधु मीन्स होता है भाई, तुम मेरे क्या हो, भाई हो। च लग गया, चा मीन्स और, सखा त्वमेव, तुम मेरे क्या हो, सखा हो। त्वमेव विद्या, तुम विद्या हो। द्रविड़म त्वमेव, द्रविड़ मीन्स होता है धन, ठीक है, तुम ही धन हो। त्वमेव सर्वम मम देव देवा, हे देवों के देव तुम ही मेरे क्या हो, सब कुछ हो। नेक्स्ट सूक्ति के सॉरी श्लोक क्या है, अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनं द्वयं परोपकारः पुण्याय पापाय परपीडिनम्। अष्टादश पुराणेषु यानी कि आठ पुराणों में व्यासस्य वचनं द्वयं, व्यास जी के दो वचन हैं। कौन कौन से? परोपकारः पुण्याय, परोपकार पुण्य के लिए होता है, मतलब जो भी पुण्य काम करेंगे क्या है उसको परोपकार बोला जाएगा। और पापाय पर पीड़नम, दूसरों को कष्ट देना, पीड़ा पहुंचाना, इसका अर्थ क्या होता है, पाप करना। पाप जो चीज़ है वो क्या है, दूसरों को पीड़ा पहुंचाना है, ठीक है। और पुण्य क्या है, परोपकार, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, विद्या ददाति विनयं विनयात् याति पात्रतां पात्रत्वात् धनमाप्नोति धनात् धर्मः तथा सुखम। विद्या ददाति विनयम, विद्या क्या देती है, विनय देती है। विनयात् याति पात्रतां, विनय से क्या आता है, पात्र बनते हैं हम, योग्य बनते हैं, योग्यता आ जाती। पात्र का मतलब बोलते हैं ना कि ये इस चीज़ के लिए पात्र है, यानी कि करेक्टर है, यानी कि ये इस चीज़, ये, ये जो व्यक्ति है इस पे सूट करता है ये वाला करेक्टर, ठीक है, यानी कि वो योग्य है उस चीज़ के, ठीक।
पात्रत्वात् धनमाप्नोति, पात्र से, पात्रता से क्या आ जाता है? धन की प्राप्ति हो जाती है, ठीक है। और धनात् धर्मा, धन से क्या मिलता है? धर्म मिलता है, और धर्म से क्या होता है? सुख प्राप्त हो जाता है। वही थ्योरी लिखी हुई है, ठीक है। योग्यता से धन प्राप्त होता है और धन से फिर क्या प्राप्त होता है? धर्म प्राप्त होता है, और धर्म से सुख को प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। परित्राणाय साधूनां यानी कि साधुओं के परित्राण के लिए, उनकी रक्षा के लिए, ठीक है। विनाशाय च दुष्कृताम, दुष्टों के विनाश के लिए, यानी कि दुष्टों या दुष्कृत्य करने वाले, पाप करने वालों के विनाश करने के लिए। धर्म संस्थापनार्थाय, धर्म की क्या करने के लिए? पुनः स्थापना करने के लिए, या स्थापना के अर्थ में, धर्म संस्थापना, स्थापना के अर्थ में। संभवामि युगे युगे, जो वो मैं मतलब कि यहाँ पर ईश्वर की बात हो रही है, तो वो क्या है, वो युग युग में प्रकट होते हैं। या ये जो श्लोक बोला गया है श्री कृष्ण के द्वारा बोला गया है, तो वो वहाँ पे बता रहे हैं कि सज्जनों की रक्षा के लिए और प्राप्त मतलब दुष्ट हैं उनके यहाँ, उनका विनाश करने के लिए, उनका संहार करने के लिए और धर्म की स्थापना करने के लिए जो मैं ईश्वर हैं, भगवान हैं, वो धर्म युग युग में क्या होते हैं, प्रकट होते हैं, अवतार लेते हैं वो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, काकचेष्टा बको ध्यानम, काकचेष्टा बको ध्यानम श्वान निद्रा तथैव च अल्पाहारी ग्रह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणम। यहाँ पर विद्यार्थी के पांच लक्षण दिए गए हैं। पहला क्या है, काक चेष्टा, कौवे जैसी क्या होनी चाहिए, चेष्टा होनी चाहिए। चेष्टा मीन्स प्रयत्न करना, जैसे वो प्रयास करता है ना वो। बको ध्यानम, ये प्रयास करने का मतलब जैसे मान लीजिए एक बार हम हार गए किसी चीज़ में या वहाँ से सेलेक्ट नहीं हुए, तो वहाँ क्या हमें लगे रहना चाहिए, हार नहीं माननी चाहिए, बार बार प्रयास करना चाहिए, ठीक है। बको ध्यानम, बगुले जैसा ध्यान होना चाहिए, केंद्रित जो बोलते हैं ना, एकाग्रता होनी चाहिए विद्यार्थी में वो। श्वान निद्रा, कुत्ते जैसी नींद होनी चाहिए। कुत्ता जो है वो कैसा है, एकदम हल्की सी आवाज़ पे एकदम उसकी आंखें खुल जाती हैं, और हम लोग क्या करते हैं, सोते ही रहते हैं, सोते ही रहते हैं। हम्म, तो वही है कि कैसी निद्रा होनी चाहिए, श्वान जैसी निद्रा होनी चाहिए। और क्या होना चाहिए, अल्पाहारी, कैसा, कम भोजन करने वाला, ग्रह त्यागी, ग्रह को त्याग करने वाला। ये सब क्या है, विद्यार्थी के पांच लक्षण है। कौन कौन से, काक जैसी चेष्टा, बगुले जैसा ध्यान, श्वान जैसी निद्रा, कम खाना खाने वाला और घर से दूर रहने वाला। अब आप ये मत कहना कि हम घर से दूर रहे तो या तभी हम में लक्षण आएगा विद्यार्थी का, ऐसा नहीं है। ये सही, ये क्या है, ये श्लोक मतलब प्राचीन समय का है, ठीक है। तो वहाँ पर आपने देखा होगा जो बच्चे जाते थे पढ़ने, गुरुकुल में जाते थे, घर से दूर रहते थे ना, तो ये उस समय का है। और अब तो घर पे भी हमारे यहाँ कितनी सुविधाएं हैं, हम आराम से घर पे पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, सिक्स, को अर्थः पुत्रेण जातेन यो न विद्वान न धार्मिकः काणेन चक्षुषा किम वा चक्षु पीड़ेव केवलम। मतलब ये हुआ कहने का को अर्थ पुत्रेण, क्या अर्थ है ऐसे पुत्र का, ठीक है, ऐसी जाति के पुत्र से क्या लाभ होगा, ना विद्वान ना धार्मिक, जो ना तो विद्वान है ना ही धार्मिक है, ठीक है, वही लिखा हुआ है, उस पुत्र के उत्पन्न होने से क्या लाभ है जो ना तो विद्वान हो ना ही धार्मिक हो। धार्मिक का मतलब ये कि नीतिवान, अच्छी बातों को जानने वाला, ठीक है, जैसे सही गलत का भेद करने वाला, ऐसा, ठीक है। काणेन चक्षुषा, जिस प्रकार से काणेन, का, कान, काणेन मतलब कानी आँख, ठीक है, जो कानी आँख होती है उससे क्या लाभ होता है, किम वा चक्षुषा, क्या लाभ होगा, पीड़े व केवलम, वो केवल क्या देती है, वो केवल पीड़ा ही पहुंचाएगी, उस कानी आँख से कुछ लाभ होगा, दिखेगा तो है नहीं, ठीक है, तो उससे क्या सिर्फ पीड़ा ही पहुंचेगी ना। तो ऐसे ही उस पुत्र से कोई लाभ नहीं होना जो ना तो विद्वान हो और ना ही नीतिवान हो, ना ही धार्मिक हो, ठीक। नेक्स्ट है षड दोषा पुरुषेणे, षड दोषा पुरुषेणे हातव्या भूतमीक्षिता निद्रा तंद्रा भयम क्रोधम आलस्यम दीर्घ सूत्रता। क्या है षड दोषा, छह दोष बताए गए हैं, किसके, पुरुष के, ठीक है, मनुष्यों के बताए गए हैं छह दोष, ठीक है। भूतम इच्छता, इच्छा मतलब यहाँ पे क्या है कि अगर कोई जो व्यक्ति है वो उसको अपने जीवन में ऐश्वर्य चाहिए, उन्नति चाहिए कि हम भविष्य में खूब आराम, ऐशो आराम करें, तो उसको क्या करना चाहिए, उसको छह गुणों का त्याग करना चाहिए। अगर आप लोग चाहते हैं कि हम अपने भविष्य में बहुत अच्छा जीवन यापन करें, ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, हमें अभी छह गुणों का त्याग करना होगा। किस किस का, निद्रा, निद्रा यानी कि नींद का, तंद्रा यानी कि ऊँघना, ऐसे मन नहीं लगता पढ़ाई में, हाँ वही तो वो ऊँघना हो जाएगा, ठीक है। डर, क्रोध, आलस्य, आलस तो सबसे बड़ा शत्रु है, ठीक है। और क्या है, दीर्घ सूत्रता का मतलब होता है कि जो काम जल्दी हो रहा है उसमें घंटों लगा रहे हैं, करे ही जा रहे हैं, करे ही जा रहे हैं, फालतू का टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो हो जाता है दीर्घ सूत्रता। तो इन छह गुणों का जो है त्याग कर देना चाहिए किस मनुष्य को जो चाहता है कि हमें उन्नति चाहिए, अपने जीवन में ऐश्वर्य चाहिए, तो उस मनुष्य को इन छह गुणों का क्या करना चाहिए, त्याग करना चाहिए। नेक्स्ट है वृत्तम यत्नेन संरक्षेत वित्तम आयाति याति चा अक्षरो वित्ततः क्षीणो वृत्तस्त वृत्तस्तु हतो हता। मतलब ये है वृत्तम यत्नेन, वृत्तम यहाँ पर है चरित्र, ठीक है, करेक्टर हमारा जो चरित्र है उसको यत्न पूर्वक, प्रयत्न पूर्वक हमें उसकी क्या रख करनी चाहिए, रक्षा करनी चाहिए। अपने चरित्र को हमें उसकी यत्न पूर्वक रक्षा करनी चाहिए। वित्तम आयात, यहाँ तोड़ दिया मैंने, वित्तम आयात, वित्त मीन्स होता है धन, वित्त होता है ना वित्त, वित्त मीन्स है धन, ठीक है। जो धन है वो आयाति मीन्स आता है और याति मीन्स चला जाता है। जो धन है वो तो आता है और चला जाता है। अक्षरो वित्ता क्षीणो, जो वित्त है ना, जो धन का जो नष्ट होना क्या है, धन का नष्ट होना नष्ट होना नहीं माना जाता। लेकिन वित्तस्तु हतो हता, अगर, अगर तुम्हारा चरित्र नष्ट हो गया ना तो सब कुछ नष्ट हो गया, ठीक है। मनुष्य का जो चरित्र है ना वो नष्ट हो गया तो उसका सर्वस्व नष्ट हो जाता है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। धन का नष्ट होना नष्ट होना नहीं मानते हैं, ठीक। नेक्स्ट श्लोक किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, पंद्रह में आया था आपका। रूप यौवन संपन्ना विशाल कुल संभवः विद्याहीन न शोभन्ते निर्गंधा इव किंशुका। मतलब रूप यौवन संपन्न, यहाँ से अर्थ निकल रहा है रूप और यौवन से जो संपन्न है, कोई ऐसा व्यक्ति है मनुष्य जिसमें रूप भी है यौवन भी है, खूब अच्छा खासा है, ठीक है, विशाल कुल, बहुत अच्छे कुल में जन्मा हुआ है, ठीक है, लेकिन क्या है, विद्या से हीन है, विद्या नहीं है उसके पास, तो वो जो मनुष्य है वो बेकार है। जैसे टेसू के फूल देखे होंगे ना, उनमें सुगंध नहीं आती, जैसे टेसू के फूल है ना, बिना सुगंध के बेकार है। फूल की क्या खासियत है, फूल की सबसे बड़ी खासियत तो उसकी सुगंध ही है ना, सुगंध ही नहीं होगी तो वो तो बेकार है। उसी प्रकार से कितना भी रूप और यौवन से संपन्न व्यक्ति हो, चाहे विशाल कुल का हो, लेकिन अगर उसके पास विद्या नहीं है तो वो क्या है, बेकार है, ठीक। वही लिखा हुआ है, मनुष्य चाहे कितना भी रूप यौवन से परिपूर्ण हो, चाहे कितने भी बड़े कुल में जन्मा हो, यदि वह विद्या रूपी धन से वंचित है तो उसकी स्थिति वही होती है जैसे बिना सुगंध के किसकी, किंशुका टेसू के फूल की होती है, ठीक है। नेक्स्ट कुछ गीता के श्लोक लिए गए हैं तो वो उनको देख लीजिए। यदा यदा ही धर्मस्य ही लिखा हुआ है यहाँ पे, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। तो यहाँ पर है जब जब धर्म की हानि होगी, ठीक है, ग्लानिर्भवति भारत, भारत में जब जब धर्म की हानि होती है, ठीक है, अधर्म से वृद्धि, और अधर्म की क्या होती है, वृद्धि होती है। धर्म की हानि होगी तभी तो अधर्म की वृद्धि होगी। तभ्युत्थानम ददम, तब तब क्या होता है, ईश्वर जो होते हैं प्रकट होते हैं, खुद को सृजित करते हैं। तदात्मानं सृजाम्यहम्, खुद को सृजित करेंगे, कैसे रूप में, साकार रूप में, ठीक है। जैसे राम जी का अवतार हुआ था ना, मनुष्य रूप में कृष्ण जी का अवतार हुआ, ठीक है। तो यही माना जाता है कि जब जब धर्म की हानि होगी तब तब क्या होगा, जो प्रभु हैं, भगवान हैं, ईश्वर हैं, वो क्या होंगे, साकार रूप में प्रकट होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भू माते संगोस्त कर्मणि। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं, हे अर्जुन, कर्म में तुम्हारा अधिकार है, जो हम कार्य कर रहे हैं उस पर ही सिर्फ हमारा अधिकार होता है। कर्मण्येवाधिकारस्ते, कर्म पे क्या है, हमारा अधिकार है। मा फलेषु कदाचना, जो फल प्राप्त होगा ना उस पे, उस पे हमारा अधिकार कभी नहीं होता है, ठीक है।
माँ कर्म फल हेतुर्भू, तुम जो है कर्म के फल के लिए मत बनो, ठीक है। हमें क्या है, हमें सिर्फ कर्म करना, उसके फल की इच्छा नहीं करनी कि हम उसको अपने फल जो कर्म कर रहे हैं, कर्म करना छोड़ दें, फल की प्राप्ति करें कि हाँ हम डी एल एड में पास हो जाएंगे, पढ़ना छोड़ दें, तो ऐसा तो नहीं होना ना, ठीक है। बस हम कर्म करने के लिए करें, कर्म ना करने में देखो यहाँ पर लिखा है कर्म ना करने में तुम्हारी आसक्ति ना हो। हमें क्या है, हमें सिर्फ कर्म करने पर फोकस करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम फल पे फोकस कर रहे हैं कि बस हम डी एल एड में मेरे नब्बे परसेंट से ऊपर आ जाएं और पढ़ाई लिखाई सब बंद कर दें, ठीक है, तो ऐसा तो होगा नहीं। नेक्स्ट क्या है, नैनम छिंदन्ति सबसे इम्पोर्टेंट है ये वाला आपका। नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावका न चैनम क्लेदन्ति आपो न शोष्यति मारुतः। तो क्या होता है इसमें, जो आपकी आत्मा है, यहाँ आत्मा के लिए कहा गया है, नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावका, आत्मा को ना तो कोई शस्त्र काट सकता है, छिंदन्ति यानी छेद करना, यानी कि उसको काटना, कोई भी शस्त्र नहीं काट सकता। नैनम दहति पावका, ना ही इसको आग, पावक मीन्स आग, दहति मीन्स जलाना, ना ही इसको आग जला सकती है, ठीक है। न चैनम क्लेदंत्यापो न शोष्यति मारुता, ना ही इसको जल गीला कर सकता है, न शोष्यति मारुता, ना ही वायु उसको सुखा सकती है, ठीक है। अतः जो आत्मा है वो हमेशा विकार रहित रहती है, ठीक है। मतलब कि आत्मा की जो स्थिति मानी जाती है कि वो परे है, ना तो उसको काट सकता है कोई, ना जला सकता है, ना सुखा सकता है, ना गीला कर सकता है, ठीक है। ऐसी हम आत्मा की स्थिति मानते हैं, ठीक है। तो जो आपके श्लोक थे कन यहाँ तक मैंने करवा दिए हैं, ठीक है। इन्हीं में से आपका कोई ना कोई फंस जाएगा, वरना आपको जैसे अर्थ है तो बस कुछ कुछ मीनिंग निकाल के उनका तोड़ तोड़ के अपनी भाषा में अर्थ लिख देना। अब फटाफट से सूक्ति देख लेते हैं जो आपकी एक एक नंबर में आ सकती है। पहली है हितम मनोहारी च दुर्लभम वचः। तो जो हितकारी और मनोहारी वचन है इनका एक साथ मिलना क्या है, दुर्लभ है। ऐसा कोई वचन या ऐसी कोई बात जो आपके लिए हितकारी भी हो और आपके मन को भी अच्छी लगे, इम्पॉसिबल, ठीक है। अगर आपके लिए हित में कोई बात होगी तो वो कड़वी ही बात होगी, ठीक है, और आपके मन को अच्छी लग रही यानी कि वो बात आपके हित में नहीं होगी, ठीक है, वो आपका अहित ही करेगी। नेक्स्ट है विभूषणम मौन पंडितानाम। तो विभूषणम मौन पंडितानाम, ये जो पूरा श्लोक का जो इसका अर्थ है वहाँ पर ये है कि विद्वानों की सभा में अगर कोई मूर्ख व्यक्ति है तो वो मूर्ख व्यक्ति जो है ना, अगर वो मौन धारण करे है ना, तो सबसे बड़ा आभूषण उसके लिए वही है, मौन। ये बात कही गई है कि जो मूर्ख है ना, मूर्खों के लिए मौन रहना उनका सबसे बड़ा आभूषण है। आपने कालिदास की कहानी सुनी होगी, ठीक है। कालिदास मूर्ख व्यक्ति थे, ठीक। जो विद्योत्तमा से उनका जब शास्त्रार्थ हुआ था ना, तो उसमें क्या था, उन जो शास्त्रार्थ कराने के लिए उनके जो मित्र उन्हें लेकर आए थे, तो बस वो कालिदास को इसीलिए उन्होंने कहा था बस तुम मौन रहना, चुप रहना, ठीक है। विद्योत्तमा बहुत ही ज़्यादा विद्वान विदुषी महिला थी, ठीक है। तो जब उनका शास्त्रार्थ कराने के लिए लेके आए तो कालिदास से इतना कह दिया कि तुम मौन रहना। जब शास्त्रार्थ हुआ तो विद्योत्तमा ने जो भी प्रश्न पूछे बस हाँ बस गर्दन हिला हिला के उसका आंसर देते रहे, कुछ भी नहीं उन्होंने कहा। तो विद्योत्तमा को क्या लगा कि ये हमसे भी ज़्यादा विद्वान है। तो वही है जो मूर्ख है ना, मूर्खों का जो आभूषण है वो क्या है, मौन रहना उनका आभूषण बताया गया। नेक्स्ट क्या है, आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत। तो इसका अर्थ होता है जो व्यवहार हमें खुद के लिए अच्छा लगे, ठीक है, वही हम दूसरों के साथ करें, और जो हमें अपने लिए अच्छा नहीं लगता है वो व्यवहार हमें दूसरों के साथ भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है, न्यायात पथम प्रविचलन्ति पदम न धीरः। न्यायात पथम यानी कि न्याय के पथ पर चलने वाले जो वीर पुरुष होते हैं, वो जो न्याय के पथ पर चलते हैं ना, वो कभी वहाँ से विचलित नहीं होते, हमेशा उसी पथ पर क्या होते हैं, टिके रहते हैं। जो वीर पुरुष धीर पुरुष होते हैं वो धैर्य बिना धैर्य गवाए उसी पथ पर क्या होंगे, टिके रहेंगे। देखिए अब आप कहेंगे इसमें तीस शब्द नहीं हुए, तो आप इस सूक्ति का अर्थ लिख के इसको अपनी भाषा में थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। सबसे इम्पोर्टेंट है और हम लोगों के लिए तो बहुत ही ज़रूरी है, जो भी स्टूडेंट है। क्या है, विद्याधनम, विद्याधन सभी धन में क्या है, प्रधान है, यानी कि श्रेष्ठ है। सर्वश्रेष्ठ धन कौन सा है, विद्याधन है, ठीक है। विद्या रूपी धन ही सबसे बड़ा धन है। नेक्स्ट क्या है, आलस्य ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपु। अभी बताया भी था मैंने, आलस क्या है, मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है। तो वही है यहाँ पर, आलस ही क्या है, मनुष्य के शरीरस्थो, शरीर में उपस्थित क्या सबसे बड़ा शत्रु कौन सा, आलस्य है। नेक्स्ट है, उदार चरितानाम तो वसुधैव कुटुंबकम। उदार चरित्र वाले लोग यानी कि अच्छे विचारों वाले लोग, दयालु लोगों के लिए क्या होता है, वसुधैव यानी कि जो पृथ्वी है, ये जो वसुधा है, पूरा संसार है, क्या है, कुटुंब के समान है, परिवार के समान है। यानी कि जो उदार चरित्र वाले लोग होते हैं वो क्या करते हैं, इस जो तुम संसार है, पृथ्वी को ही अपना परिवार मानते हैं। नेक्स्ट, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम। जो भी श्लोक बताया था वहीं से छोटा सा एक सूक्ति ले ली। क्या, कर्म करने पर ही हमारा अधिकार होता है, उसके फल पर कभी नहीं होता। इसीलिए हमें सिर्फ कर्म करना है, ठीक है, हमें सिर्फ पढ़ाई करनी है अपने डी एल एड के लिए, और नाइन्टी परसेंट नंबर तो फिर आएंगे अगर कर्म करोगे तो, ठीक है, लेकिन हमें फल की चिंता नहीं करनी है, ठीक है। आज की क्लास में बस इतना ही। आपके नीतिपरक बाकी हो गए हैं, इम्पोर्टेंट भी हैं इसमें और आए हुए भी हैं, ठीक है, यहीं से आपके फंस जाएंगे। और बाई चांस नहीं भी आया अगर आपका, तो आप इनका जो मीनिंग है छोटे-छोटे जो हैं वहाँ से निकाल के अपनी भाषा में अर्थ लिख देना, ठीक है। और ये याद रखिए, एक श्लोक आपसे ऐसा बोल सकता है कि अपनी पुस्तक का कोई एक श्लोक लिखिए, तो ये जो मैंने आज श्लोक करवाए इनमें से कोई भी एक श्लोक आपको जो भी अच्छा लगे वो याद कर लेना और वही श्लोक लिख देना, ठीक है।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को शेयर करें और लाइक करना ना भूलें, ठीक है। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.